वेल्कम बैक तो माई चैनल आज इस वीडियो में हम सिखेंगे कि गोगल एडसेंस अकाउट में अपने एड्रेस को कैसे वेरिफी किया जाता है और पिन नम्बर हासल किया जाता है तो सबसे पहले हैं वेरिफाई नाओ के आप्शनों क्लिक करते हुए एक नई विंडो ओपन होगी और इसी विंडो में अप्लोड का ऑप्शन होगा उस अप्लोड के ऑप्शन को क्लिक करते हुए हम अपनी जो फोटो बनाई हुए आईडी कार्ट की साफसे तरह के से फ्रांट साइट से तो हम उसको अप्लोड करेंगे जी और नई विंडो ओपन होगी लैप्टोप के ऑप्शन स्पेस में जहां पर हमने फोटो रखा हुआ है तो यह अप्लोड हो चुका है तो इसके बाद हम सब्मेट के बटन पर क्लिक करेंगे तो यह वरिफिकेशन इन प्रोग्रोस हो जाएगी तो यह हमारी वरिफिकेशन इन प्रोग्रेस है तो फ्यू वीक में हमें आपको पिन नमबर सेंड कर दिए गईगा जो के कुछ ही दिनों में आपको मिल जाएगा तो इसकी लिए तीन से चार दिन तीन से चार हफते होते हैं तो उसमें यह कह रहे हैं कि आपको आपका जो अट्रेस आपने दिया और आईडी कार्ड पर जो अट्रेस है Google AdSense में वो सेम होना चाहिए था कि आपको असानी से PIN नंबर जो लेटर आता है वो आपको मिल जाए तो उमीद है जल्दी से हमें बहुत जल्दी से वो मिल जाएगी PIN नंबर तो आपके साथ वो शेर करेंगे कि पिन को कैसे AdSense अकाउंट में लगाया जाता है AdSense को वेरिफाई किया जाता है तो हमारे साथ जुड़े रही है इन्शाला आपको नेक्स्ट वीडियो में भी इसके बार में पता है जाएगा इसमें एक और बात है कि अगर आप चार महीने के अंदर चार मन्थ फोर मन्थ में अगर PIN अप्लाई नहीं करते इसमें नहीं लगाते आप तो आप जो AdSense की जा रही है आपके चैनल के उपर बांद हो सकती है और अगर चार मिनो के मंदर अंदर आप ने लगा तो मैनुल तरीके से कैसे लगाते है वो भी आपको वीडियो में बताएंगे और ये आप नई PIN जो रिक्वेस्ट कर सकते हैं जो भी तीन अफ़तों के बाद एक नई PIN रिक्वेस्ट कर सकते हैं जो कि आपको नहीं मिलती तो आपको इससे चीखने का मौका मिला होगा लाफिज